श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए 23 जून को दशमी तिथि है और गुरुवार के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी है, इसीलिए आपको केवल एक टुकड़ा गुड़ और थोड़ा से शहद से बहुत ही अचूक उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा और आपको समझ में भी आएगा। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। देखिए, आपकी कोई विशेष मनोकामना है जो कई दिनों से परिपूर्ण नहीं हो रही है तो आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए। देखिए, करना क्या है, आपको एक पात्र के अंदर आपको जल भरना है और थोड़ा सा आपको गुड़ लेना है। बड़े ही ध्यान से समझना है इस बात को। आपको क्या करना है, वो गुड़ का टुकड़ा जो है वो पात्र के अंदर डाल देना है। अब इस लोटे को ले जा करके आपको केले के वृक्ष के वहां पर अर्पित करना है। ध्यान रखें, बृहस्पतिवार के दिन भगवान विष्णु का जो वास है केले के वृक्ष में होता है और केले का जो वृक्ष है वो देव वृक्ष कहलाता है। तो आपको थोड़ा सा यानी कि आधा लोटा जो जल है वो आपको केले के वृक्ष की जड़ में अर्पित करना है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए। कम से कम 11 बार आपको जाप करना है। और ध्यान रखें, आज के दिन केले की जो वृक्ष की जो मिट्टी है उसको आपको छूना है और भगवान विष्णु का स्मरण करना है और आपकी जो भी मनोकामना है वो आपको भगवान विष्णु के समक्ष कह देना है। अब आपके पास बचा आधा लोटा और जल। आप बिल्कुल ध्यान से समझना इस बात को। आपको क्या करना है, शिव मंदिर में जाना है, थोड़ा सा शहद लेना है, केवल एक बूंद शहद लेना है आपको। अब आप क्या करेंगे, भगवान शिव के ऊपर बेलपत्र जो चढ़ा हुआ है वो आप उठाएंगे, उसे थोड़ा सा शुद्ध करेंगे जल से। अब आप बिल्कुल ध्यान से सुनना, आपके सीधे हाथ की जो तर्जनी उंगली है यानी कि अंगूठे के पास वाली जो उंगली है, इसमें आपको शहद लेना है और बेलपत्री की जो ऊपर वाली जो पत्ती है ना, वहां पर आपको शहद लगा देना है। और अब इस पत्ती को ऐसा का ऐसा महादेव के ऊपर रखना है। ध्यान रखें, गुरुवार दशमी तिथि पर सर्वार्थ सिद्धि योग में यहाँ पर आपको शहद लगाना है और आपके मन में आपकी जो भी मनोकामना है, विशेष मनोकामना आपको बोल करके वो बेलपत्र चढ़ा देना है। ध्यान रखें, अगर बेलपत्र नहीं मिल पाता है तो आप जो शहद है वो आप जल के पात्र के अंदर भी डाल सकते हैं। अब ध्यान रखें, आप जो आधा लोटा जो जल है वो आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए आपको भगवान शिव के ऊपर आपको अर्पित कर देना है। बस इतना सा काम करना है और आपकी जो भी विशेष मनोकामना है वो परिपूर्ण हो जाएगी। देखिए, बहुत ही अच्छे तरीके से तिथि और वार के अनुसार आप तक गुरुदेव के बहुत ही अच्छे उपाय आपको बताने का प्रयास करते हैं। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।